नमस्कार, TV9 Uttar Pradesh Uttarakhand में आपका स्वागत है और मैं हूं कार्तिकेय शर्मा। उत्तर प्रदेश में चुनाव चल रहे हैं, कैंपेनिंग अपने चरम पर पहुंच रही है। पहले दो फेज के लिए जिसे कह सकते हैं कि सियासत गर्मा गई है और हमारे साथ इस पूरे मसले पर आज बात करने के लिए पूनम पंडित कांग्रेस की प्रत्याशी हैं, बुलंदशहर से स्याना कॉन्स्टिट्यूएंसी से लड़ रही हैं। लेकिन महत्वपूर्ण बात यह है कि जो प्रियंका गांधी का मिशन है वो उस हिस्से में आती है ये राजनीति, यानी एक बड़ा मुश्त जो कैंडिडेट्स का है वो महिलाओं को दिया है। बहुत सारी पार्टीज कास्ट की पोजीशन पे चुनाव लड़ रही हैं, कुछ कल्चरल नेशनलिज्म पर लड़ रही हैं, पर कांग्रेस पार्टी ने तय किया है कि वो महिला कार्ड पे चुनाव लड़ेगी। तो आ, पूनम जी बहुत बहुत धन्यवाद वक्त देने के लिए। और मेरा पहला सवाल आपसे तो ये कि आपने
जी।
चुनाव लड़ने का फैसला क्यों लिया?
देखिए, चुनाव लड़ने का फैसला मेरा बिल्कुल भी नहीं था और मैं धन्यवाद करती हूँ उन सभी किसानों का कि जिन्होंने मुझे इस लायक बनाया कि मुझे टिकट मिले, और मैं धन्यवाद करती हूँ मुझे टिकट दे, मैं उन्होंने मुझे प्रियंका गांधी जी ने, मैं उनका बार बार धन्यवाद करती हूँ। बाकी जब अब मैं लड़ाई के मैदान में हूँ तो अच्छे से लड़ूंगी, जैसे बॉर्डर पे लड़ती थी उन किसानों के लिए, जैसे बॉर्डर पे लड़ती थी जवानों के लिए, जैसे लड़ती हूँ उन बेटियों के लिए जिनके बलात्कार हो जाते हैं। अब जब मैं लड़ाई की लिस्ट में हूँ तो मैं अपने आप को बहुत खुश नसीब समझती हूँ कि मुझे उस लिस्ट में रखा गया कि मैं लड़ाई लड़ सकती हूँ।
आप तो नेशनल लेवल शूटर भी रही हैं, तो आपको आपको लगता है कि अपने निशाने से गिरा देंगी ये सीट, जीत लेंगी?
देखिए, रिजल्ट जो होगा देखा जाएगा, लेकिन जितना मुझे जनता का प्यार मिल रहा है, समर्थन मिल रहा है, वो तय कर चुका कि जीत मेरी हो चुकी। जीतना वो ही नहीं होता कि चुनावी मैदान में आप जीत रहे हो, जीत एक ये भी है, ठीक है। ये बहुत बड़ी जीत है कि मुझे यहाँ पे आए हुए आज छह दिन हुए हैं, छह दिन में मुझे इतना लोग आशीर्वाद, इतना प्यार दे रहे हैं कि मैं बहुत खुश हूँ और मैं इस जीत में भी बहुत खुश महसूस कर रही हूँ। और मुझे पता है कि जनता मुझे इतना प्यार करती है, उस जनता की जीत है, किसानों की जीत है, और जीत जरूर इन किसानों की होगी। स्याना विधानसभा पे विकास ही रुक गया था जब कांग्रेस की सरकार थी उत्तर प्रदेश में, तब ही यहाँ जो काम हुए वही हुए, स्कूल, हॉस्पिटल, शिक्षा, जो भी रोड, सड़कें, नाली, जितनी भी सिस्टम है यहाँ कांग्रेस की सरकार में हुए, खाता ही नहीं खुला यहाँ, इतनी सरकारें आ गई। लेकिन मुझे पूरा भरोसा है, पूरी उम्मीद है कि वो बिल्कुल आ, फिर से उसी सरकार को लाएंगे जिन्होंने विकास किया था। और इतनी सरकारें आई यहाँ पे, इतना विधायक बने हैं, इतनी सरकारों के बने, बीजेपी के बने हैं, कांग्रेस के प्रत्याशी के विधायक यहाँ पे जो है वो भी जो है रहे हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश में बड़ा ये एक जगह है स्याना कि यहाँ पे विकास ही रुक गया है, किसी विधायक ने काम नहीं किया, तो ये इनकी जीत है। इनको पूरा भरोसा है कि मैं करूंगी काम, क्योंकि मैंने, मैंने तो काम ही करना है, मैंने जमाने में और कुछ नहीं करना है, मैंने सिर्फ अब काम करना है और ऐसे ऐसे लोगों के हिसाब लेने हैं।
हम्म। हम्म।
यहाँ के जो एमएलए है वो एक हजार तीन सौ पिछहत्तर तिहत्तर करोड़ का बताते हैं कि मैंने यहाँ लगाया, लेकिन एक पैसे का हिसाब नहीं है। चुनाव खत्म हो जाने दीजिए, मैं विधायक जी से भी मिलूंगी जो भारतीय जनता पार्टी के विधायक है, पूछूंगी कि वो ब्यौरा हमें भी दिखाइए जो यहाँ पे आपने लगाया है।
अच्छा अच्छा, मैं एक चीज़ पूछना चाहता हूँ, बाकी तो सवाल बहुत हैं, आप किसान आंदोलन से भी जुड़ी रहीं, लेकिन मुझे एक चीज़ बताइए, लोग कहते हैं जब समाज की सेवा करनी होती है पूनम जी तो कई तरीके होते हैं। आ, आप तो बहुत पॉलिटिकल कोई ऐसे बैकग्राउंड से आती नहीं, आप तो आप तो एक आपका स्पोर्ट्स का बैकग्राउंड है, आप अचीवर हैं जिसे हम अंग्रेजी में कहते हैं, सेल्फ मेड हैं आप। तो कभी आपको नहीं लगा कि समाज की अगर सेवा करनी है तो एकेडमी खोल लें, आप जैसी लड़कियां जिनको
आप दे दो पैसे खोल दूंगी, आप दे दो ना अकेडमी खोलने के लिए पैसे, मैं दे, मैं खोल दूंगी, मेरे पे क्या फर्क पड़ रहा।
हम्म, आपको लगा कि इन सब चीज़ों के लिए पैसा नहीं होता और पैसा समाज से नहीं मिलता?
देखिए कोई भी प्लेटफॉर्म अगर आप पूरी पूरी एक क्षेत्र की आप वो करना, मैं इतने अमीर परिवार से नहीं आती, मैं मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री और मंत्री जी की बेटी नहीं हूँ जो मेरे पास बहुत पैसा है चुनाव लड़ने के लिए। मुझे पता है मुझे कितनी समस्याओं का सामना करना पड़ा, लेकिन इनका आशीर्वाद है, सभी लोग मुझे स्याना विधानसभा पे सपोर्ट कर रहे हैं। ये सच बात है, इसमें कोई झूठा नहीं। अगर आप एक अकेडमी खोलेंगे उसके लिए पैसे चाहिए, अगर आप एक सड़क बनाएंगे उसके लिए पैसे चाहिए, एक नाली बनाएंगे उसके लिए पैसे चाहिए, अगर आप वेंटिलेटर रखेंगे, यहाँ पे विधानसभा स्याना में एक भी वेंटिलेटर नहीं, उसके लिए पैसे चाहिए। तो हमारे पास ये एक अच्छा तरीका है कि हम राजनीति को, गंदी राजनीति को नहीं, हम राजनीति को सेवा नीति समझ करके जो सरकारी लाभ जनता को मिलते हैं हम उन्हें दे पावे।
अच्छा, मुझे बताइए, ये आ, आप कह रही हैं पैसा नहीं है, ठीक है, आ, बात मानी जा सकती है कि पैसा इकट्ठा करना पड़ता है अगर एकेडमी आपको खोलनी है। कांग्रेस पार्टी आपने ज्वाइन करने का फैसला क्यों किया आपने, कांग्रेस ही क्यों?
क्योंकि पूरे देश में लोकतंत्र खतरे में था, पूरा किसान इतना परेशान था, पूरे देश का किसान, और वो बेटियां जिनको रात के अंधेरे में पेट्रोल छिड़क कर जला दिया जावे, और सेंगर जैसे लोगों की तरफदारी करती है भारतीय जनता पार्टी, और किसान कांग्रेस पार्टी जो हमारी कांग्रेस पार्टी है वो किसानों की तरफदारी करती है। पूरे देश की समस्या है, तो इसलिए मुझे बड़ा विकल्प जो लगा, भारतीय जनता पार्टी मुक्त भारत मैं चाहती हूँ, तो बड़ा विकल्प मुझे लगा वो कांग्रेस था। और मेरे बड़े भाई हैं आप रवि भाई, अगर आपकी नजरों में कोई बेहतर विकल्प हो तो आप मुझे जरूर बताइएगा। तो इसीलिए मुझे कांग्रेस ज्यादा अच्छा लगा, क्योंकि कांग्रेस के लोगों ने, कांग्रेस की विचारधारा ने देश को आजाद कराया, कांग्रेस के, कांग्रेस ने देश को सींचा है, एक सुई तक देश में नहीं बनती थी, ये सारा जो बेच बेच करके खा रहे हैं वो सब कांग्रेस के जमाने की देन है। और मुझे गर्व महसूस होता है कि मैं कांग्रेस परिवार से जुड़ी हुई हूँ, क्योंकि जो बड़े बड़े अस्पताल, एम्स जैसे अस्पताल बनाए गए थे वो कांग्रेस के जमाने में बनाए, कांग्रेस पार्टी ने बनाए। माननीय हमारे राजीव गांधी जी ने इतनी मेहनत की, इंदिरा जी ने इतनी मेहनत की, और अब जो आपने कोरोना काल का समय देखा था, मुझे खुशी होती है इस बात की कि कांग्रेस की बनाई हुई संस्था में सभी का इलाज हुआ था, और नहीं तो इनके जमाने के जो आलम थे, गंगा में जो तैर तैर तैराकी तैर रही थी गंगा में लाशें आपने भी देखी, मैंने भी देखी, देश ने देखी।
हम्म पूनम जी, चिंता नहीं होती कांग्रेस के प्रत्याशी आप कह रहे हैं कि अकेले लड़ाई लड़ रही हैं और आपको पता है कि कम संसाधनों में लड़ना कितना मुश्किल होता है, लेकिन कांग्रेस के ही लोग छोड़ छोड़ के पार्टी जा रहे हैं। कल आपके बड़े नेता आरपीएन सिंह चले गए।
देखिए, मैं देश हित में हूँ और जिस दिन मैं आपके मंच से कहना चाहूंगी टीवी नाइन के माध्यम से कि जिस दिन आसमान से अगर देखिए मेरा मुझे मान सम्मान चाहिए, मुझे कोई पद भी नहीं चाहिए, मुझे कोई नहीं चाहिए, मैं से, मैं सेवा करने आई हूँ, मुझे मान सम्मान चाहिए और मेरी जनता का और किसानों का मान सम्मान मुझे चाहिए। जब तक कांग्रेस परिवार मान सम्मान करता रहेगा, मुझे भरोसा है तिहत्तर लाख करोड़ का जो कर्जा माफ हुआ था कांग्रेस पार्टी के जमाने में हुआ था, तो ये मान सम्मान करते रहेंगे, जनता का किसानों के साथ खड़े रहेंगे। जैसे प्रियंका जी खड़ी थी लखीमपुर कांड में, किसान आंदोलन में राहुल गांधी ने सबसे पहले सपोर्ट किया था और बलात्कार हो गया जब बेटी का उसकी आवाज को उठाया प्रियंका गांधी ने, अगर इस तरीके से उठाते रहे तो मैं बिल्कुल इनके साथ हूँ और मैं हमेशा रहूंगी। और जिस दिन ये यहाँ से भटके तो जिस दिन आसमान से अगर बर्फ का रंग काला होकर के गिरेगा उस दिन मैं कांग्रेस परिवार को छोड़ करके चली जाऊंगी, क्योंकि मुझे पता है ये किसानों के सम्मान में खड़े रहेंगे, बेटियों के सम्मान में खड़े रहेंगे और ना उस आसमान से बर्फ काली गिरेगी, जिस दिन गिरेगी चली जाऊंगी।
हम्म। पूनम जी, आ, ये जो महिला कार्ड चल रहा है जिसमें इतनी सारी महिलाओं को टिकट दिया है, लोगों ने तारीफ तो बहुत की, पूरा उत्तर प्रदेश का चुनाव हिंदुत्व और पूरा पूरा हिंदुत्व, एक सवाल इसे पहले इसे कंप्लीट, इसे पूरा करने दीजिए।
अभी आपने मेरे से एक बात बताई थी कि वो व्यक्ति छोड़कर कांग्रेस के चले गए। अभी मेरा एक, आप, आपका मैंने एक सवाल का जवाब नहीं दिया, तुरंत मुझे एकदम याद आया आपके सवाल करने पर।
हम्म, बताइए।
आपने मुझे बताया कि वो व्यक्ति छोड़ करके चले गए, तो मैं अपने बड़े भाई रवि सिंह से अनुरोध करूंगी, जो अभी लिस्ट जारी हुई भारतीय जनता पार्टी के विधायक जा रहे हैं छोड़ छोड़ करके, एक बार अपने चैनल के माध्यम से उन्हें भी दिखा दे मैं कि वो भी छोड़ के जा रहे हैं। और ऐसे छोड़ के जाने वाले लोगों का बिल्कुल कोई विश्वास मत करना, आज इधर आज उधर। मानिए अगर कोई गलती किसी की है व्यक्ति की, अभी दिख रहा है इनको, क्योंकि इन्हें अच्छे से पता है कि हम विधायक नहीं बनेंगे, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने हमें बहुत दुखी किया, इनका गांव में घूमना मोहताज हो रहा, ठीक है, तो ये इसलिए अब छोड़ छोड़ के जा रहे। जब क्यों नहीं गए, जब सीमा पर लड़ रहे थे वहां पे जवान 2019 में, जब इन्होंने क्यों नहीं बोला कि उनकी जांच नहीं हुई? जब किसान वहां बॉर्डर पर बैठा था जब क्यों नहीं गए छोड़ करके? जब बेटी का बलात्कार हुआ जब क्यों नहीं गए ये छोड़ करके? इनको तो बस टिकट चाहिए, दूसरी तरफ जा रहे, टिकट ले रहे, लड़ रहे,
हम्म, अच्छा, आप कह रहे हैं कि ये इसलिए जा रहे हैं क्योंकि यहाँ से चुनाव नहीं जीत सकते। ये पर मोटी पर मोटी बात तो ये भी है ना, उत्तर प्रदेश में चुनाव तो पूरा हिंदुत्व और बैकवर्ड कास्ट पे एकदम बढ़ गया है।
बिल्कुल नहीं जीत सकते।
पूनम जी, आपको लगता है महिला कार्ड चलेगा? मतलब इतना हमारा समाज जातियों में बटा पड़ा है और महिलाएं भी बढ़ी आती हैं जातियों में, आपको लगता है कि जाति की पॉलिटिक्स तोड़ दी जाएगी?
देखिए, देखिए महिला को आप क्या, मैं, मैं देखिए भारतीय जनता पार्टी महिला विरोधी 33% का जो आरक्षण आया महिलाओं के लिए, कांग्रेस ने वो, वो किया था, ठीक। और रही बात महिलाओं का, 50% की आबादी महिलाओं की है, अपनी शक्ति को महिला पहचान रही है, ये खुशी की बात है। इसको देश में सबसे बड़ा मंच लगाया महिलाओं के लिए। आप अब इससे पहले बड़ा मंच कभी लगाया किसी पार्टी ने? नहीं लगाया। तो क्यों नहीं अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टी किसी महिला को बनाती? क्यों नहीं क्यों नहीं बनाते समाजवादी वाले? क्यों नहीं बनाते राष्ट्रीय अध्यक्ष? क्यों नहीं बनाते आरएलडी वाले? क्योंकि क्या ये महिला विरोधी है? नहीं। तो हमें महिला 50% की आबादी महिलाओं की है और 50% जो देश की जनता है वो वो है जिसे महिला जन्म देती है।
तो ये कार्ड नहीं है, ये उनका हक है महिलाओं का।
मेरे
मैं तो कहूंगी सारी महिलाओं को इस बात को गौर करनी चाहिए।
पूनम जी, पूनम जी, बात आप बहुत दमदार तरीके से रखती हैं और ये टीवी पे दिखता भी है, लेकिन आपने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया। मैं मैंने आपसे सवाल पूछा था कि हमारा समाज धर्म और जाति में बटा है और धर्म और जाति में महिलाएं भी बढ़ जाती हैं जैसे आदमी बढ़ता है।
जी जी पूछिए भैया।
तो मैंने आपसे पूछा था कि जब धर्म और जाति से महिलाएं भी बढ़ जाती हैं तो सिर्फ औरतों को टिकट देने से क्या कांग्रेस जीत पाएगी? पूछा मैंने ये था।
देखिए, धर्म और जाति में लोग बट गए थे क्योंकि इन्होंने बांट दिया था, लेकिन किसान आंदोलन ने वो सम्मान वापस लौटाया, जिससे कि इनका जो कार्ड था वो हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम वाला वो फेल हो बट नहीं रहे, सबको विकास चाहिए। और जो महिलाओं को टिकट मिला है वो बहुत बड़ी बात है। और बिल्कुल कांग्रेस जो है पूरा अपना परचम लहराएगी और लहरा रही है। हालत खराब भारतीय जनता पार्टी की सिर्फ कांग्रेस से और किसी नेता से नहीं है, ये भी आप देख लीजिए। धर्म जाति में लोग बट गए थे मैं मानती हूँ, लेकिन अब हालत है, क्या विकास चाहिए, क्या महिलाओं का सम्मान चाहिए? उत्तर प्रदेश में लखीमपुर में चीर हरण किया इनके कार्यकर्ताओं ने, तो उस सब चीज से लोग बट अब जो विकास देखना चाहते हैं, लोगों को समझ आ गई है, बट गए थे लेकिन अब नहीं बटे हुए हैं।
आपको लगता है किसान आंदोलन से कांग्रेस को फायदा होगा? क्योंकि जो अभी हवा है, जो बयार है, ऐसा लगता है कि किसान आंदोलन का जो असर हुआ है वो फायदा जयंत चौधरी और समाजवादी पार्टी को ज्यादा जा रहा है, कांग्रेस को नहीं जा रहा।
देखिए, मैं इतना पूछना चाहूंगी बस, फायदा नुकसान तो ये बिजनेसमैन देखे हैं, हम तो भैया किसान के बालक हैं। सिर्फ मैं इतना पूछना चाहूंगी, जब किसान आंदोलन चला था सबसे पहले कौन से नेता ने सपोर्ट किया? ठीक, और ये भी बात सच है, मैं धन्यवाद करती हूँ, आज वो हमारे बीच में नहीं है अजीत सिंह जी, ठीक है, उनका भी बहुत सपोर्ट रहा। लेकिन आप ये बताइए, मुख्यमंत्री जो हमारे पूर्व है अखिलेश जी, क्या उन्होंने किसान आंदोलन को सपोर्ट किया? क्या वो किसी बॉर्डर पे आए? क्या लखीमपुर में नरसंहार हुआ वो वहां पहुंचे? क्या वो रात के अंधेरे में दो बजे बेटी को जला दिया वहां पहुंचे? और दूसरी बात, उनके को उन्होंने ज्वाइन कर लिया, ये उनका व्यक्तिगत मामला है, लेकिन फिर भी मैं ये पूछना चाहूंगी, क्या अखिलेश यादव जी ने इस बात पर दो शब्द कहे? नहीं। तो यही तो हम गुमराह नहीं होंगे, हम गुमराह नहीं होने देंगे, इसलिए हम इस बात को रख रहे हैं।
आपके जो, चलिए मैं आपसे मैंने बड़े सवाल पूछ लिए उत्तर प्रदेश की राजनीति से, ये जो आपके जो पॉलिटिकल ओपोनेंट हैं, जो जिनके खिलाफ लड़ रही हैं, वो तो बड़े मजबूत कैंडिडेट हैं, कैसा चल रहा है आपका चुनाव उनके खिलाफ?
मजबूत कहाँ से होते हैं? मजबूत कहाँ से होते हैं? जनता से। जो मजबूत कैंडिडेट मेरे सामने लड़ रहे हैं उनका हर गांव में विरोध हो रहा है, क्योंकि उन्होंने यहाँ कोई काम नहीं किया है।
हम्म। तो आप क्या वायदा कर रही हैं, आप क्या करेंगी अगर आप यहाँ से एमएलए बन गई?
मैं आपको व्हाट्सएप पे वीडियो भेज दूंगी। हर गांव में उनका विरोध हो रहा है, हर गांव में उनको टोका जा रहा है कि अब क्यों आए हो यहाँ वोट लेने। अभी अभी पीछे कई सारे गांव में, जिस गांव में मैं पहुंची वहां पे उन्होंने बताया और मुझे वीडियो भी भेजी सबूत के साथ में।
हम्म। तो अब आप क्या ऑफर कर रही हैं, आप क्या करेंगी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी के लिए, आपकी क्या प्राथमिकताएं होंगी? चलिए मैं कॉन्स्टिट्यूएंसी की बात करता हूँ।
आपकी प्राथमिकताएं क्या होंगी, आप क्या करेंगी, तीन चीजें क्या करेंगी अगर आप यहाँ से विधायक बन गई?
बिल्कुल, देखिए सबसे पहले दिल्ली का आवागमन, बुलंदशहर का आवागमन का जो सड़कें हैं ना वो वो बहुत खराब है, हम उन्हें सुधारेंगे। और हम किसान की जो ये आय आय दोगुनी दोगुनी क्या है ना, यहाँ बाग बहुत है रवि भाई, तो उनको उनका मूल्य तक नहीं मिल पाता। हम उन किसानों की आय को सुधारेंगे तो सिस्टम सुधरेगा। सबसे पहले हम इसको दूर करेंगे। फिर सबसे बड़ी चीज देश की रीढ़ की हड्डी जनता की शिक्षा। यहाँ डिग्री कॉलेज तक एक नहीं बनाया गया विधायक जी पे, एक भी डिग्री कॉलेज जो यहाँ हो, बेटियां पढ़ने बुलंदशहर जाती हैं। और आपको भी पता है गन्ने का भुगतान यहाँ इतना रुका हुआ है, हम उसे करवाएंगे। सिंभावली मिल यहाँ का लगता है, हम वो सब चीजें करेंगे। और ऐसा नहीं है कि हम नहीं करेंगे, और हम आज भी करने के लिए तैयार हैं। जब भी वहां किसानों मील पे गन्ने पे बैठेंगे, मील के गन्ने के पेमेंट के लिए, तो हम उनकी आवाज ये भी उठावेंगे। यहाँ एक वेंटिलेटर तक स्याना विधानसभा में नहीं है, और बेशक वेंटिलेटर तक स्याना विधानसभा में नहीं है, अंजाम जो है वो बहुत बेहतर होगा, मुझे पूरा विश्वास है। लेकिन अगर फिर भी कुछ ऊंच नीच की, क्योंकि चिड्डियां बहुत खाती हैं गाड़ी में इनके मशीनें, फिर भी मैं गांव के लोगों से, स्याना विधानसभा के लोगों से एक वेंटिलेटर का जरूर इंतजाम करूंगी।
हम्म।
सभी से पैसे इकट्ठा करके, चंदा इकट्ठा करके, ताकि एक यहाँ दे दिया जावे, क्योंकि बहुत लोगों की जान चली जावे स्याना विधानसभा में। हॉस्पिटल में वेंटिलेटर नहीं है, और प्राइवेट का खर्चा क्या है वो मुझसे बेहतर आप जानते हो।
और आखिरी सवाल पूनम जी आपसे, लगता नहीं आपको अगर गठबंधन में लड़ती तो सीट निकल जाती, अकेले लड़ना पड़ रहा है आपको?
देखिए गठबंधन क्यों, मैं मैं क्यों लड़ू गठबंधन से? अब गठबंधन वालों ने जिनको टिकट दिया है, आप उनको देखिए पहले, वो कौन है जिन्होंने गठबंधन वालों को टिकट दिया? वो भी विधायक रह चुके हैं, उन्होंने क्या क्या किया वो भी बताइए ना पहले। आप ये देखते हैं, जब देख करके टिकट देते हैं आप, वो भी तो विधायक रह चुके दिलनवाज जी, उनके जो पिताजी थे वो बहुत अच्छे व्यक्ति थे, ठीक, लेकिन दिलनवाज जी विधायक रहे थे 2012 में।
हम्म। हम्म।
आप उनका भी, आप उनकी भी लिस्ट निकाल कर देखिए उन्होंने क्या काम किया। आपने क्यों दिया ऐसे व्यक्ति को?
हम्म। हम्म।
है?
तो आपको नहीं लगता कि गठबंधन अगर होता, अगर शामिल होती तो सीट आसानी से निकलती आपकी?
देखिए मेरी बात सुनिए, मैं लड़ रही हूँ, मैं लड़ना जानती हूँ। गठबंधन गठबंधन के मैं नारे नहीं लगाती, ना मैं गठबंधन का कुछ वो करती, लेकिन मैं विरोध गठबंधन का नहीं कर रही हूँ, मैं विरोध कर रही हूँ एक एक व्यक्ति का, जो एमएलए है और जो एमएलए थे उन्होंने क्या किया, मैं उस बात का विरोध कर रही हूँ। तो गठबंधन वालों ने जब टिकट ऐसे व्यक्ति किसान बुजुर्ग को देना था जिनकी छवि इतनी अच्छी होती, विधायक रहने के बावजूद 2012 में दिलनवाज जी ने कोई काम नहीं किया। और ये बात ये बात का आप यहाँ सर्वे कर, 2012 में विधायक जी ने, यहाँ पूर्व विधायक दिलनवाज जी ने क्या क्या काम किया।
चलिए पूनम जी, बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थी, बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद।
ये थी कांग्रेस की कैंडिडेट स्याना बुलंदशहर से। आ, उनका कहना है कि वो आ, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता गठबंधन हो या ना हो, और आ, उनका मानना है कि टिकट मिला है, अपॉर्चुनिटी है, एक मौका है उनको राजनीति में अपने आप को आ, साबित करने का, और उन्होंने ये मौका लिया है। जब तक आ, अच्छा लगेगा और जब तक उनको लगेगा कि आ, जो सोच के वो कांग्रेस पार्टी आई है वो तब तक कांग्रेस पार्टी रहेंगी। तो प्रियंका गांधी ने लगभग 40 प्रतिशत कैंडिडेट्स जो उतारे हैं, जो उतरेंगे आने वाले फेजेस में, वो सब औरतें होंगी। तो देखना ये इनमें से जीत कितनी महिलाएं जीतती हैं और ये जो महिला काटे कितना कारगर होता है, क्योंकि इसी ये चीज़ कह के मैं ये साक्षात्कार ख़त्म करूंगा कि इस देश में महिला आरक्षण बिल भी इसलिए पास नहीं हो पाया क्योंकि जो हमारे सांसद थे वो भी जाति के मामले पर बटे हुए थे। कहने का मतलब है कि महिला पॉलिटिक्स किताबों में पढ़ना और कहना एक चीज़ है, लेकिन मुझे आज भी याद है वो सर्दी के दिन थे संसद में जब ओबीसी, जिसे ओबीसी पॉलिटिक्स करने वाले जो सांसद थे वो नारायण स्वामी के हाथ से बिल ले लेकर फाड़ रहे थे कि वो पारित ना हो जाए राज्यसभा में। बहरहाल पारित हुआ था और मार्शल जाने पड़े थे। तो देखना यह है कि ये ज़मीनी जो पॉलिटिक्स हो रही है, जिसे जेंडर पॉलिटिक्स बोलते हैं, उत्तर प्रदेश के चुनाव में कितनी कारगर होती है। तो ये था हमारा खास साक्षात्कार। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देख रहे हैं, देखते रहें TV9 Uttarakhand Uttar Pradesh.